नमस्कार, आज मैं आपके सम्मुख ये जो जन्म कुंडली लेकर के आया हूं, ये जन्म कुंडली एक प्रसिद्ध नेता का है। नेता आप कह सकते हैं क्योंकि ये एक प्रसिद्ध परिवार में जन्मे, प्रसिद्धि जन्मजात प्राप्त, क्योंकि वर्तमान समय में ये कांग्रेस पार्टी के सर्वोपरि ही हैं। सर्वोपरि इसलिए क्योंकि देखा जाए तो उस पार्टी में इनका स्थान सबसे ऊपर होता है, यानी राहुल गांधी जी। लेकिन इनके कार्य क्षेत्र को लेकर के, कार्य को लेकर के हमेशा, और अभी तो वर्तमान समय में जब जो यूपी में चुनाव होने जा रहा है या होने वाला है, उसमें प्रश्न चिन्ह उठ गए हैं इनके ऊपर भी, या उठ रहे हैं लगातार से। क्या इनकी कुंडली में ऐसा कोई योग नहीं जो कांग्रेस डूब रही है या डूबने की स्थिति में है उसको उबार सके? आखिर इनके ऊपर जो विश्वास होना चाहिए वो विश्वास लोगों का क्यों नहीं हो पा रहा? औरों की तो छोड़िए, इनके, इनकी जो पार्टी के कार्यकर्ता हैं वो भी इन पर विश्वास नहीं कर पा रहे, तभी तो इनकी जगह इनकी जो बहन है प्रियंका जी, उनकी मांग हो रही है। आखिर क्या कारण है, कौन से योग हैं? या यूँ कहें कि हमें सबसे पहले तो यह विचार करना चाहिए कि क्या ये अपनी पार्टी की जो डूबती नैया है उसको उबार सकते हैं, पहला। दूसरा, कौन से योग थे जो इतने बड़े परिवार में ये जन्मे? भाग्य तो था ही, क्योंकि सबसे बड़ा भाग्य तो यही है कि इनके साथ गांधी सरनेम जुड़ा हुआ है। तो आखिर वो कौन से भाग्य हैं? हमेशा देखा जाए तो इनकी बातों को हँसी में भी उड़ाई जा रही है, मजाक भी इनका उड़ता है। हालाँकि जो लोग प्रसिद्ध हैं उनके लिए ये आम बात है, क्योंकि प्रसिद्धि की जिस ऊंचाई पर है, जिस बुलंदी पर है, ये सारी बातें आम हैं। जो इनके बराबर नहीं पहुँच सकते वो कम से कम इतना तो करेंगे ही कि इनके, इनके ऊपर फब्बतियाँ कसेंगे, इनके ऊपर उंगलियाँ उठाएँगे।
सो इस विषय पर ज्यादा चिंतन करने की आवश्यकता नहीं है। चिंतन करने की आवश्यकता है कि कब उन, इनकी कुंडली में वो समय, वो वक्त, वो योग आएगा जब ये अपनी बदौलत अपनी पार्टी को आगे लेकर के जाएंगे। आइए हम लोग इनकी जन्म कुंडली का अध्ययन करते हैं, ग्रहों को देखते हैं, क्योंकि दो बातें हैं। ये भले आज इनकी पार्टी विपक्ष में हो या सफल न हो, लेकिन राहुल गांधी उतने ही प्रसिद्ध हैं। देखा जाए तो इनके जो कार्यकर्ता हैं इतना ही इनको मान सम्मान और प्यार देते हैं, परंतु ग्रहों का खेल, या यूं कहिए कि ग्रहों की स्थिति, कई बार व्यक्ति को बड़े से बड़े घर में जन्म दिलाने के बाद भी वो सारी चीजें, जन्म तो उस व्यक्ति ने इसलिए इसलिए ले लिया क्योंकि उसका प्रारब्ध था, लेकिन वो ग्रह स्थिति कई बार नहीं बन पाती कि उस प्रारब्ध को वो व्यक्ति आगे लेकर के जा पाए। तो आइए हम लोग इनकी जन्म कुंडली को एक नजर देखते हैं, जानते हैं क्या कहते हैं इनके ग्रह योग। ये मकर लग्न की जन्म कुंडली है, दस नंबर से प्रारंभ हो रही है, अर्थात मकर लग्न। मकर और कुंभ इन दोनों राशियों के स्वामी कौन है? शनि। लग्नेश कहां पर आकर के बैठे हैं? तो चतुर्थ स्थान में, जहां पर आप इस कुंडली में ये एक नंबर देख रहे हैं, कुंडली का चतुर्थ स्थान, यहीं पर लग्न के मालिक बैठे हैं। परंतु कैसे हैं? तो मेष राशि में ये नीच के हो जाते हैं। तो लग्नेश का नीच का होकर के बैठना, सवाल ये उठता है कि जब लग्नेश नीच का है तो जातक प्रसिद्ध कैसे? भाग्य पर दृष्टि डालिए, जहां पर इनकी कुंडली में छह नंबर लिखा है, कुंडली का नवम स्थान, भाग्य का स्थान, भाग्येश यानी एक त्रित्रिकोण का मालिक खुद त्रिकोण में जाकर के बैठा है, जहां पर इस कुंडली में आप ये दो नंबर देख रहे हैं, कुंडली का पंचम स्थान, भाग्येश यानी नवम स्थान का मालिक पंचम स्थान में। आगे वृश्चिक राशि के हैं ये, जहां पर आप इस कुंडली में ये आठ नंबर देख रहे हैं, कुंडली का एकादश स्थान, यहीं पर चंद्रमा नीच के होकर के बैठे हैं, तो वृश्चिक राशि, और चल रही है इनको शनि की साढ़े साती, शनि की साढ़े साती इनको चल रही है। तो क्या यही प्रमुख कारण है जिसके चलते ये समाज में अपना मान सम्मान नहीं बना पा रहे हैं? कई एक कारण है, उन कारणों पर भी गौर करिए। सबसे पहला कारण बना शनि का नीच होना, और शनि जो नीच के भी हैं और अपनी दसवीं पूर्ण दृष्टि लग्न पर डालते हैं। अब यहां दो तीन चीजों की कड़ियां मिलाइए तब आपकी समझ में आएगा।
अगर आंखों में फोड़ा हो, घाव हो, तो जो हवा बहुत सुंदर लगती है वो भी दर्द पहुंचाती है। अगर मान लीजिए कि आपकी आंखों में चोट लगी हो, आंखों में बाल चला गया हो या कुछ ऐसा हो गया हो जिससे आपको पीड़ा हो रही हो, तो एक मधुर हवा, जो ठंडी ठंडी हवा है और लोगों को शीतलता पहुंचा रही हो, वो आपकी आंखों को दर्द पहुंचाती है। वहीं पैर में अगर आपके कांटे चुभे हों तो रेत पर चलने में जहां और लोगों को आराम मिलता हो वहीं आपको दर्द की अनुभूति होगी। ये उदाहरण मैंने क्यों दिया, अब इसको समझिए। जब व्यक्ति सफल न हो पा रहा हो, वो जो कर रहा हो उसके सारे दाव उल्टे पड़ रहे हों, तो कहीं ना कहीं उसके योग भी दुर्योग का ही काम करते हैं। सामान्यतया देखा जाए तो इसी तरह के शनि को अमिताभ बच्चन जी की कुंडली में कहा जाता रहा है कि अमिताभ को शनि ने शनि बनाया। इनकी कुंडली में अंतर बस इतना है कि शनि इनके नीच के हैं, शनि नीच के हैं, दृष्टि उनकी भी पड़ रही है लग्न पर। लेकिन यहां जैसा कि मैं पहले से कहता आया हूं कि शनि जब लग्न से संबंध बना लेते हैं तो जातक के कार्य को विलंबित कर देते हैं। ऐसे जातक के जीवन में सफलता मिलती तो है, परंतु विलंब से। प्रत्येक कार्य विलंब से होता है, बनता हुआ काम अंत में जाकर के बिगड़ जाता है। यह बात मैंने अमिताभ बच्चन जी के साथ फिर क्यों नहीं कही? निश्चित रूप से उनके साथ भी ऐसा होता होगा, उनके भी कार्य विलंबित होते होंगे, लेकिन अभी इनके सारे दांव, और जरा गौर से विचार करिए कि सब लोगों की दृष्टि, क्योंकि ये ऊंचाई पर नहीं है, ऊंचाई के उस स्तर पर हैं जहां सभी लोग इन्हीं पर दृष्टि जमाए बैठे हैं। एक प्रबलतम यह कारण बन जाता है कि जब सभी लोगों की दृष्टि इन्हीं पर हो और ये बेहतर न दे पा रहे हों तो प्रश्न उठना स्वाभाविक है। फिर वहां काम कर दिया साढ़े साती ने, जो कि चंद्रमा नीच का, लेकिन सब कुछ बुरा है ऐसा ही नहीं, ऐसा नहीं। अगर ऐसा होता तो इतने महान घर में जन्म कैसे लेते, इतने प्रसिद्ध घर में जन्म कैसे लेते। तो पहला तो मैंने दिखाया इनका भाग्य। दूसरा देखिए, सूर्य और मंगल दोनों के दोनों इस कुंडली के छठवें भाव में बैठे हैं। सूर्य मंगल की युति को पराक्रम योग कहते हैं। कुंडली के छठवें भाव में अगर पापक ग्रह हो और सूर्य और मंगल जैसे क्रूर ग्रह बैठे तो अत्यंत श्रेष्ठ हो जाता है। ऐसे जातक के शत्रु विरोधी, उनको जो करना है करें, वो अपने आप शांत हो जाते हैं, अपने आप पस्त हो जाते हैं। और गौर करिए कि ये वो पार्टी है जो डूबती है लेकिन पुनः पूरे जोर बल के साथ उभर आती है। तो अब तो फिलहाल जब मैं राहुल गांधी की कुंडली की बात कर रहा हूं तो मैं सारी चीजें इनके ऊपर ही नहीं डालूंगा, लेकिन यह अवश्य कहूंगा कि जहां इनके विरोधी इनके ऊपर हावी होते दिख रहे हैं, वहीं ये योग आगे चल के ये स्थिति अवश्य ले आएगा कि वो सभी लोग शांत हो जाएंगे। परंतु वर्तमान समय में इनको चंद्रमा की महादशा चल रही है, वो चंद्रमा नीच का है जो सफलताओं में बाधक बन रहा है, पूर्ण बाधक बन रहा है। अब आगे देखिए, गुरु जो कि उत्तम ज्ञान के कारक माने जाते हैं, श्रेष्ठ ज्ञान के कारक, वो गुरु कहां पर बैठे हैं? तो कुंडली के दसम स्थान में। कैसे हैं? वक्री। गुरु कौन? अत्यंत शुभ ग्रह, और वो वक्री, केवल वक्री नहीं वरन उस पर नीच के शनि की दृष्टि। और वो गुरु कैसे हैं? तो वो गुरु हैं शत्रु भावस्थ, शुक्र के घर में, और उस गुरु पर राहु की नौवीं दृष्टि। स्थान हानि करो जीवः, कर्म स्थान में बैठ करके इनके कार्य क्षेत्र में बाधा उत्पन्न करना, इनके बेहतर कार्यों का भी बेहतर परिणाम न मिलने देना, ये सारे कारण बन गए। अब फिर से आ जाइए सूर्य पर। इस सूर्य पर शनि की तीसरी दृष्टि और राहु की पांचवी दृष्टि ने क्या किया? जातक को कलंकित कराया। इनके कार्यकाल को लेकर के, इनके कार्य के क्षेत्र को लेकर के, या यूं कहिए कि इनके कार्यशैली पर हमेशा उंगली उठने लगी। सूर्य पर शनि की दृष्टि, राहु की दृष्टि व्यक्ति को कलंकित कराती है। सो कलंकित कराने का कार्य। अब विवाह जो कि ये नहीं अब तक किए हैं, उसके लिए भी समझ लीजिए। कुंडली का जो ये सप्तम स्थान है, यही विवाह का घर है। इस भाव का मालिक, यानी जहां चार नंबर लिखा है, इस भाव का मालिक चंद्रमा नीच का होकर के बैठा है और उसी भाव में शुक्र, लेकिन कैसा? तो पाप कर्तरी योग के साथ। देखिए, एक तरफ मंगल सूर्य, दूसरी तरफ केतु, ये पाप कर्तरी योग है। और वहीं शुक्र वैसे तो सप्तम स्थान में कारक, लेकिन अकेला अगर हो जाए तो शुक्र स्त्री का कारक ग्रह है, वो ठीक नहीं होता, परेशानियां खड़ा करने लगता है। सो विवाह में विलंबित होना, विवाह में बाधा उत्पन्न होना। अब सवाल उठता है कि क्या कभी ये सफलता के उस मुकाम पर पहुंचेंगे? जरा गौर से विचार करिए। भाग्य इनके पास अत्यंत श्रेष्ठ है, कर्म में ये लगे हुए हैं। शनि जो राजनीति का कारक होता है राहु के साथ साथ, वो शनि नीच का हो गया है और राहु जो शनि के घर में ही बैठे हुए हैं द्वितीय भाव में। देखा जाए तो ये एक बार अवश्य उठेंगे, क्योंकि सूर्य और मंगल की जो युति है वो पराक्रम योग लगा करके बैठी है और अपने विरोधियों को परास्त करते हुए सफलता हासिल करेंगे। आने वाले दिनों में जब इनको मंगल की महादशा प्रारंभ होगी, चंद्रमा की अभी चल रही है, जब मंगल की महादशा प्रारंभ होगी, शनि की साढ़े साती इनकी समाप्त हो जाएगी, ये पुनः उठेंगे और केवल उठेंगे ही नहीं, अपने विरोधियों को परास्त करके सबको उचित जवाब ये देंगे अपने कर्मों की बदौलत।
यहां गौर से देखने वाली बात है कि वाणी जो कि कारक है उसका बुध, वो बैठा हुआ है ज्ञान भाव में और कुंडली का जो द्वितीय स्थान है वो वाणी का है, वहीं पर राहु बैठे हुए हैं और राहु अनिश्चितताओं के कारक माने जाते हैं। अतः जातक कई बार जीवन में ऐसी बातें बोल जाता है जो हास्यास्पद हो जाती है। तो राहु का वहां होना हास्यास्पद स्थिति। वहीं गुरु देख तो अवश्य रहे हैं उस भाव को, लेकिन वो वक्री हैं, उतना श्रेष्ठ प्रभाव नहीं। और गुरु राहु का संबंध जो बन रहा है एक दूसरे से दृष्टि संबंध, ये चांडाल योग का निर्माण कर देता है। जिनके लिए ये बेहतर करते हैं वो लोग भी कहीं ना कहीं ऐसे कार्य कर देते हैं जिसके चलते ये हंसी के पात्र बन जाए। तो ये थी राहुल गांधी जी की जन्म कुंडली जिसका मैंने आपके सम्मुख अध्ययन किया। इसमें मैंने बताया कि कौन से योग हैं और कौन से दुर्योग, कौन से दुर्योगों के चलते ये दबे जा रहे हैं या इनकी कार्यशैली पर हर दिन प्रश्न चिन्ह लगता है। तो ये सारे कार्य कारण इनकी कुंडलियों में बड़ी सरलता से देखे जा सकते हैं।